Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu. A very warm welcome all of you in this session. और स्टूडेंट आज हम हमारे अभ्यास 2.0 का जो सीरीज़ चल रही है हमारी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए, जिसमें हम केमिस्ट्री वाला पोर्शन कवर कर रहे हैं, तो उसी को हम यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं, राइट। I hope कि ये बहुत हेल्पफुल रही होगी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है जी, ठीक है जी। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट हमारा आज का session general science for chemistry. ठीक है जी। तो before that see here student, Haryana GK के लिए हमारी टेस्ट सीरीज़ शुरू हो चुकी है। आपको भी पता है टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन हर बार जो है वो हमारे हरियाणा जीके से पूछे जा रहे हैं, राइट। तो हरियाणा जीके से बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं स्टूडेंट, ठीक है जी। ज़्यादा भी आ सकते हैं, कम भी आ सकते हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको स्किप कर दो। ये जो हमारी टेस्ट सीरीज़ है ये फोर हंड्रेड रुपीज़ की है, जिसमें आपको फाइव हंड्रेड एमसीक्यू क्वेश्चंस जो हैं वो आपको प्रैक्टिस के लिए मिलेंगे। आप इसको अवेल कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट है स्टूडेंट हमारा HCS prelims test series, जिसमें नंबर ऑफ टेस्ट जो है वो आपके ट्वेंटी सिक्स हैं, जिसका प्राइस है rupees six five sixty five hundred rupees. Complete जो जनरल स्टडीज़ के टेस्ट मिलेंगे वो फोर मिलेंगे और कंप्लीट सी सेट के जो टेस्ट होंगे वो हमारे फोर होंगे। अवेल ऑफर हमारा यहाँ पे अवेलेबल है स्टूडेंट, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे जाकर क्लिक करके और इसको आप you know join कर सकते हैं इस टेस्ट सीरीज़ को। And this is really helpful for your prelims, right. आपको भी पता है प्रीलिम्स जो है वो हमारा इलेवन फेब को होने जा रहा है फॉर the HCS. तो आप जो है इस टेस्ट सीरीज़ के थ्रू बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं, थॉरोली प्रिपरेशन कर सकते हैं आपके एग्ज़ाम की। ठीक है जी, ओके ओके। I know कि ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है, बट it doesn't mean कि आप जो है वो ब्लैंकेट के अंदर पड़े रहे, ठीक है। इस टाइम टाइम पे बहुत ज़्यादा वो सुस्ती भी बहुत आती है, ठीक है। I know कि बहुत नींद आती है इस टाइम पे, ठीक है, थोड़ा कंट्रोल करना मुश्किल है, but students please control your emotions, ठीक है। इस टाइम पे आप बस अपने आप को फोर्थ गियर पे रखो अपनी गाड़ी को, ठीक है, और बस पढ़ते रहो कंटिन्यू, ठीक है। बाहर निकलने की तो ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, इतनी सर्दी है तो बाहर तो आपको क्यों ही निकलना है, तो बस पढ़ते रहिए स्टूडेंट, कंटिन्यू पढ़ते रहिए, ठीक है। बारह घंटे तेरह घंटे जितना टाइम हो सकता है बैठ के पढ़िए स्टूडेंट्स, ठीक है, you know that. और साथ साथ में एक्सरसाइज ज़रूर करिए सो that body के अंदर थोड़ी हीट बनती रहे, ठीक है, जिसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा एक्टिव भी रहो, ठीक है। Because अगर आप एक ही जगह पे बैठ के पढ़ते रहोगे कंटिन्यू तो हो सकता है आप बहुत ज़्यादा लेज़ी लेजीनेस सी आ जाती है बॉडी के अंदर। तो सुबह शाम आप थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज कीजिए और साथ में थोड़ा अच्छा खाइए, और साथ के साथ के साथ क्या है, हैवी नहीं खाना है स्टूडेंट। कई बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा हैवी खा लेते हैं जिससे बहुत नींद आती है, तो हल्का खाइए, ठीक है, बस अपना सात्विक फूड पे आप सिंपल सिंपल फूड खाइए और बस अपना बस स्टडी पे लगे रहिए कंटिन्यू, ठीक है जी। ओके ओके, तो ठीक है, विद that हम स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन, ठीक है जी। तो फर्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है जी। तो फटाफट से स्टूडेंट फर्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। हाँ जी, क्वेश्चन पढ़िए बच्चे, क्वेश्चन पढ़िए। कहता है which among the following is true about graphene. Graphene के बारे में हमने उस दिन भी देखा था क्वेश्चन एक, आज फिर से क्वेश्चन आया हमारे सामने, ठीक है। तो ग्रेफीन के बारे में आप बताइए स्टूडेंट, ग्रेफीन क्या चीज़ है। तो पहला ऑप्शन कहता है, कहता है इट इज़ टू डायमेंशनल, दूसरा कहता है it is good conductor of electricity, it is used in LCD and LED, all the above. क्या करेक्ट है ये पूछा है उनसे। तो सी here student, अगर आप ग्रेफीन के बारे में देखो तो seriously it is two dimensional structure है ना, इस तरीके से जो लेयर्स हैं वो आपस में कनेक्टेड हैं, दो दो लेयर, तो इट इज़ क्या है, टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर, ठीक है। ये बीच में यहाँ पे हमारी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, ठीक है। तो टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर ही है, जैसे हमारा कार्बन, जो हमारा डायमंड है student, that is three D. क्यों? क्योंकि उसमें जो कार्बन है वो कुछ इस तरीके से अरेंज है, आ, ये मेरे से सही नहीं बना, ठीक है, वो कुछ इस तरीके से अरेंज है, ठीक है, टेट्राहेड्रल फॉर्म के अंदर वो you know arrange है, उसकी एक ब्रांच जो है वो बाहर वाली साइड थ्री थ्री डी में आती है उसकी ब्रांच, ठीक है, that's why it is very hard, ठीक है, but it is two dimensional, ठीक है। एलसीडी और एलईडी में हम इसको यूज़ करते हैं, उस दिन भी हम पढ़ रहे थे, इसको हम एज ए लुब्रिकेंट भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो सारे ऑप्शन सही हैं स्टूडेंट। इट है, it is good conductor of electricity. कोई भी चीज़ इलेक्ट्रिसिटी अपने में से पास कब होने देती है स्टूडेंट, जैसे ज़्यादातर जो मेटल्स हैं वो हमारी सारी मेटल्स ही, बस कुछ ए, एक दो मेटल्स को छोड़कर हमारी जो मेटल्स हैं वो सब की सब इलेक्ट इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करती हैं, है ना, इलेक्ट्रिसिटी को अपने अपने में से पास पास होने देती हैं। तो why? Due to free electrons, due to free electrons, क्योंकि अगर स्टूडेंट इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट ही नहीं होगी, अगर हमारे इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट ही नहीं होगी स्टूडेंट, तो हमारा सर्किट कभी पूरा नहीं हो सकता। यस और नो, ये बात क्लियर है आपको या नहीं है? तो जो हमारा सर्किट है स्टूडेंट, जिसमें जैसे हमारे अगर इलेक्ट्रॉन्स मूव नहीं करेंगे तो इलेक्ट्रिसिटी कभी भी क्या नहीं होगी, जनरेट नहीं होगी। एंड you know that कि जिस साइड हमारे इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं, करंट हमारा अपोजिट डायरेक्शन में क्या करता है, ट्रेवल करता है, ठीक है। ये हमने हमारी केमिस्ट्री के इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में पढ़ा था, ठीक है, तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो अवेलेबल होते हैं, जिसकी वजह से हमारे वहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो पास होती है। अगर फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे, जस्ट लाइक अवर डायमंड, ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी कभी भी पास नहीं हो सकती स्टूडेंट। वो मैट वो जो मटेरियल है वो अपने में से इलेक्ट्रिसिटी को कभी पास नहीं होने देगा स्टूडेंट, अगर फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है। क्योंकि अगर फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे स्टूडेंट तो मूवमेंट ही जनरेट नहीं होगी, और मूवमेंट जनरेट नहीं होगी तो आपको पता ही है स्टूडेंट कि आपका जो भी आपका सब्सटेंस है उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होगी। ठीक है जी, okay okay. So next question आपकी स्क्रीन पे है student, second number question. Question पढ़िए स्टूडेंट, क्वेश्चन पढ़िए, बहुत ही कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है स्टूडेंट। हाँ जी, कहता है which among the following options is responsible for the carbon cycle. Carbon cycle करने के लिए कौन सा, और यहाँ पे हमारे पास क्या है, कार्बन साइकिल के लिए कौन सा चीज़ रिस्पॉन्सिबल है? रेस्पिरेशन, बिल्कुल। आप ये देखिए ना, प्लांट्स जो हैं वो क्या रिलीज करते हैं, और सी ओ टू, सॉरी ऑक्सीजन, और वो एब्जॉर्ब करते हैं किसको, सी ओ टू को। और हम क्या करते हैं, बाकी जितने भी एनिमल्स हैं वो सब के सब सी ओ टू को रिलीज करते हैं, ऑक्सीजन को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। तो एक साइकिल चल रहा है यहाँ पे। फोटोसिंथेसिस, बिल्कुल, फोटोसिंथेसिस में भी क्या होता है, सी ओ टू हम यूज़ करते हैं, ऑक्सीजन रिलीज होती है। फॉसिल फ्यूल्स, बिल्कुल स्टूडेंट, फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं student, what is fossil fuel, कोई बता सकता है student what is fossil fuel? हाँ जी, कोई स्टूडेंट बता सकता है व्हाट इज फॉसिल फ्यूल्स? तो फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं स्टूडेंट, हमारे फॉसिल फ्यूल्स होते हैं स्टूडेंट कि जैसे मान लो कोई नेचुरल डिज़ास्टर आया, कोई भी आ, कोई डिज़ास्टर, कोई फ्लड आ गया, जिसकी वजह से क्या हुआ, बहुत सारा वेजिटेशन जो है वो क्या हो गया, एक लेयर, एक अर्थ की लेयर के नीचे दब गया। ठीक है, जब वो दब जाएगा स्टूडेंट तो वहाँ पे क्या होगी, एनारोबिक रेस्पिरेशन होगी, और वहाँ पे विदाउट ऑक्सीजन क्या होगा, वहाँ पे जितना भी हमारा वेजिटेशन जो नीचे अर्थ के किसी लेयर में दब चुका है तो वो धीरे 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 किस में कन्वर्ट हो जाता है, हमारा फॉसिल फ्यूल्स में कन्वर्ट हो जाता है। Just like our crude oil, natural gas, जो भी हमें नेचुरल गैस मिलती है या जितना भी हमें कोल मिलता है वो सब किससे बना हुआ है, फॉसिल फ्यूल से बना हुआ है, मतलब that we called fossil fuels. ठीक है, और सब में क्या है स्टूडेंट, हमारी बॉडी के अंदर क्या है, कार्बन है। ठीक है, तो हर चीज़ जो है वो कार्बन, उसमें भी कार्बन प्रेजेंट है, so that's why all options are correct options.
ठीक है जी। तो कार्बन कार्बन जो है स्टूडेंट वो एक सर्कल में चलती रहती है, ठीक है। आप किसी को बर्न करते हो उसमें से कार्बन निकलती है, फिर मान लो जो प्लांट्स हैं वो जब फोटोसिंथेसिस करते हैं तो उसी कार्बन को वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, फिर वही प्लांट जो है अगर वो नीचे दब जाए तो वो फॉसिल फ्यूल में कन्वर्ट हो जाता है। वही फॉसिल फ्यूल को जब हम बाहर निकाल रहे थे, जब उस, उस कार्बन को हम जलाते हैं तो उससे क्या होता है, वापस से कार्बन डाइऑक्साइड इन्वायरमेंट, तो कार्बन डाइऑक्साइड का एक पूरा क्या होगा, कार्बन का एक साइकिल चल पड़ा यहाँ पे। तो all options are responsible for the carbon cycle. ठीक है जी, ओके जी, ठीक है बच्चे। तो मूव करते हैं हमारे थर्ड नंबर क्वेश्चन पे। Please read the question very carefully. कहता है which among the following bonds are present in the diamond. Diamond के अंदर स्टूडेंट जो बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, डायमंड के अंदर, डायमंड का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है, है ना, यस और नो। तो यहाँ पे जो बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं कार्बन के बीच में वो कौन से होते हैं बताओ, जल्दी से बताना स्टूडेंट। कोई बच्चा ऐसा ना हो कि जो क्वेश्चन को अटेम्प्ट ना करे। क्वेश्चन को अटेम्प्ट ज़रूर करना है स्टूडेंट, क्वेश्चन पे पॉज लेना है और फिर उसको अटेम्प्ट कीजिए आप, ठीक है जी। हाँ जी, तो कौन सा बॉन्ड होता है? आयनिक बॉन्ड प्रेजेंट होता है, covalent bond, both covalent ionic bond. तो कोवालेंट बॉन्ड प्रेजेंट होता है एंड you know that कि कोवालेंट बॉन्ड जो है वो बहुत ही स्ट्रांग बॉन्ड होता है, ठीक है। तीन तरीके, दो तीन तरीके के बॉन्ड्स होते हैं। बॉन्ड्स मतलब कि किस तरीके से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग हो रही है। तो यहाँ पे क्या होता है, एक कार्बन एक अपना एटम शेयर करता है, दूसरा कार्बन अपना एटम शेयर करता है, तो यहाँ पे जो बॉन्ड बनता है उसी को हम कोवालेंट बॉन्ड कहते हैं। और आयनिक बॉन्ड कहाँ पे बनते हैं? आयंस के केस में बनते हैं, जहाँ पे आयंस बनते हैं वहाँ पे जो बॉन्ड्स बनते हैं उनको हम आयनिक बॉन्ड कहते हैं, ठीक है जी, ओके, ठीक है जी। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट फटाफट से। हाँ जी, फोर्थ नंबर क्वेश्चन पढ़ो। कहता है which of the following, which नहीं sorry, which of the given element does not, सबसे पहले तो वर्ड आया does not belong to the carbon, carbon group. कहता है कौन सा है जो कार्बन ग्रुप से बिलोंग नहीं करता, ऐसा कौन सा है जो कार्बन ग्रुप से बिलोंग नहीं करता। हाँ जी पढ़ो भाई, कौन बिलोंग नहीं करता? Aluminium, silicon, plumbum and stannum. बताओ कौन सा है जो बिलोंग नहीं करता? तो फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है student, that is our aluminium. Aluminium carbon group से बिलोंग नहीं करता, बाकी सब करते। ठीक है जी, aluminium does not belong to the carbon group. Yes और नो, क्लियर आपको ये बात? यस और नो क्लियर हुई या नहीं हुई बच्चे?
हाँ जी, डन है जी, okay okay, let's move further. हाँ जी, तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पढ़ो। कहता है wood charcoal is an allotrope of the which of the given options. कहता है वुड चारकोल जो है इज एन एलोट्रॉप, एलोट्रॉप है which of the given options, कौन से ऑप्शंस में से है बताना मुझे। चारकोल कैसे बनता है? Wood charcoal black black colour का होता है ना चारकोल पाउडर, ठीक है। हाँ जी, तो कौन से ग्रुप का है? I think so कि अब ये क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये क्वेश्चन आपको नहीं आता, आपको आना ही चाहिए ये वाला क्वेश्चन, क्योंकि हमने कार्बन वर्सेट, मेरे मुझे लगता है ना हमने पूरा, अ, पूरा चैप्टर डिस्कस कर लिया student carbon versatile nature of carbon का, राइट। तो I think so कि अब तो आपको ये दिक्कत बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। तो बताओ किसे बिलोंग करते हैं? कमेंट बॉक्स में झड़ी लग जानी चाहिए स्टूडेंट आपके कमेंट्स की। तो that is our carbon, simple था, एज सिंपल एज, ठीक है जी। हाँ जी, तो सिक्स नंबर क्वेश्चन पढ़ो, कहता है which of the following options is known as the hard substance. बहुत ही हार्ड सब्सटेंस है, फुलरीन, ग्रेफाइट, सिलिकॉन, डायमंड, कौन सा है इसमें से सबसे ज़्यादा हार्ड सब्सटेंस कौन सा है बताओ जी? That is our diamond. सबसे हार्ड कौन सा है, हार्डेस्ट सब्सटेंस है अर्थ का, that is our diamond. Okay जी, ठीक है जी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़िए, कहता है lignite is a common type of what. Lignite क्या है स्टूडेंट बताओ, what is lignite? उस दिन हम पढ़ के आए हैं स्टूडेंट्स, चार तरीके के हमने वो पढ़े थे हमारे, क्या बताओ? तो लिग्नाइट क्या एक टाइप का कोल है स्टूडेंट, पता होना चाहिए आपको, लिग्नाइट क्या एक टाइप का कोल है स्टूडेंट, ठीक है। आप उस दिन पढ़े थे हमने एंथ्रासाइट है ना, और टाइप भी पढ़े थे हमने एंथ्रासाइट, बिटुनोमस, और क्या पढ़ा था बताओ, पीट कोल है ना, और एक हमने क्या, एक हमने आज देखा that is our lignite, ठीक है जी, ओके ओके। तो सेवन्थ नंबर क्वेश्चन पढ़िए। हाँ जी, कहता है which among the which of which one of the following is acidic. कौन सी चीज एसिडिक है इसमें से? Lemon juice, tomato, milk, all. बताओ कौन सा है इसमें से एसिडिक, बताना स्टूडेंट आपको एसिडिक।
हाँ जी, तो कौन सा है? ऑल, ऑल सब्सटेंसेस आर। अच्छा, अब आप मेरे से कहोगे कि मैम मिल्क तो एसिडिक नहीं होता। बच्चे थोड़ा सा एसिडिक होता है, मतलब सेवन से वो इधर वाली साइड लाई करते हैं। So that's why student milk जो है वो हमारा एसिडिक इन नेचर होता है, थोड़ा सा होता है। पैसे नहीं कहती कि उसकी जो, अ, आपको उसकी जो वैल्यू मिलेगी वो वन टू थ्री फोर नहीं, वो हार्श एसिडिक में नहीं आता, वो सिक्स पॉइंट सेवन समथिंग कुछ करके इस तरीके की आपको वैल्यू मिलती है, ऑलमोस्ट न्यूट्रल के साइड ही मिलती है आपको। बट हाँ, जो मिल्क है उसको हम लाए तो हम एसिडिक कैटेगरी, अगर सेवन से थोड़ी सी रीडिंग भी अगर कम आती है स्टूडेंट, मान लो किसी की रीडिंग सिक्स पॉइंट थ्री आती है, सिक्स पॉइंट फाइव आ रही है, सिक्स पॉइंट सिक्स आ रही है, सिक्स पॉइंट सेवन आ रही है, तो हम उसको तो सेवन से इधर वाली साइड ही लाई करेंगे ना। किसी चीज़ की वैल्यू सेवन ही आ रही है उसी चीज़ को हम न्यूट्रल मानेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमारा वाटर, राइट, उसकी अगर पीएच वैल्यू अगर आप मेजर करोगे, प्योर वाटर है अगर आपका, तो उसके सेवन ही आएगी स्टूडेंट। ठीक है जी, ओके ओके बच्चा, ठीक है जी। अब आगे देखिए, कहता है which one of the following will turn red litmus to blue. ये मैंने आपको बहुत बार समझाया है, रेड को अगर वो ब्लू में कन्वर्ट कर दे, रेड को अगर वो ब्लू में कन्वर्ट कर दे तो आप बताइए मुझे कौन सा होगा स्टूडेंट, बताना मेरे को। Vinegar, baking soda solution, lemon juice, soft drinks, बताइए। रेड को ब्लू में कन्वर्ट कर दे, मैंने आपको ट्रिक भी समझाई थी स्टूडेंट, तो that is our note note down हो गया, दैट इज our vinegar. तो विनेगर क्या होता है? It is a aqueous solution of acetic acid. ठीक है जी, बाकी जो तीनों हैं हमारे वो हमारे क्या हैं, ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो नाइन्थ बताइए, which of the following will turn blue litmus to red. Blue को रेड में कन्वर्ट करे वो बताना है आपको। सॉरी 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 स्टूडेंट, यहाँ पे मेरे से थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है, सॉरी मैं कंफ्यूजन में आ गई। लो बताओ, मेरे को ही कंफ्यूजन हो गई। Which of the following will turn red litmus to blue litmus, that is our baking soda. Basic है ना वो, बाकी तो सारे एसिडिक है। Sorry, baking soda solution student, ठीक है, बेकिंग सोडा सॉल्यूशन, ठीक है जी, दैट इज बेसिक। बेसिक ही होता है ना जो हमें रेड को ब्लू में कन्वर्ट करते हैं। अच्छा, ब्लू को अगर रेड में कन्वर्ट करें तो वो कौन सा होगा हमारा, बताओ? That is our vinegar, that is our vinegar, क्योंकि lime, baking soda, washing soda solution, they all are basic. सिर्फ विनेगर ही हमारा क्या है, एसिडिक है। तो एसिड ही क्या करता है हमारा, ब्लू को रेड में कन्वर्ट करता है।
मैंने आपको बोला भी था कि आपको कोई, अगर कोई चीज़ बेसिक है तो उसको हम ब्लू से याद रखेंगे। कोई चीज़ ब्लू में अगर कन्वर्ट हो रही है तो इसका मतलब वो क्या है, बेसिक है। बी से बेसिक, बी से ब्लू, ठीक है। तो रेड से अगर ब्लू हो रही तो इसका मतलब बेकिंग सोडा सोल्यूशन जो है वो हमारा क्या होगा, बेसिक सोल्यूशन होगा, that convert red litmus paper into the blue. और ब्लू लिटमस पेपर को अगर वो रेड में कन्वर्ट कर रहा है, it means that is acidic, that is our vinegar, that is our क्या है वो हमारा एक्वस सोल्यूशन है हमारा किसका, एसिटिक एसिड का। ठीक है जी, ओके, क्लियर है ये बात आपको? ठीक है स्टूडेंट, ठीक है जी, ओके ओके बच्चा, ठीक है जी। चलो आगे मूव करते हैं। हाँ जी, तो टेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, टेंथ नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे, टेंथ नंबर क्वेश्चन पढ़ो। कहता है diamond does not conduct, does not पूछा स्टूडेंट। सबसे पहले तो नॉट आ जाए, ओनली, एक्सेप्शनल कोई भी चीज होती है ना उसको सर्कल कर लिया करो पहले से। अच्छा अब देखो, कहता है diamond does not conduct electricity because of the which of the following reason. किस रीजन की वजह से डायमंड जो है वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं होने देता है? पहला because of its crystalline nature, because of its compact structure, because only carbon atoms are present, due to absence of free electron. I think so कि अब ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल डन हो चुका होगा। तो पहला ऑप्शन तो हमारा गलत ही है, दूसरा भी गलत, तीसरा भी गलत, fourth option is correct, due to absence of free electron. Free electron ही नहीं होंगे तो वो मूव कैसे करेगा, वो मूव नहीं करेगा स्टूडेंट्स, ठीक है, उसमें से इलेक्ट्रिसिटी कभी पास नहीं हो सकती। ठीक है जी, ओके। तो इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन पढ़ो, कहता है which of the following process is involved in the manufacturing of iron from the iron ore. Iron ore से जो हम आयरन बनाते हैं वो कैसे बनाते हैं स्टूडेंट, ये पूछा उसने। ऑक्सीडेशन करवा के, रिडक्शन करा के, इलेक्ट्रोलाइसिस करवा के या फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करवा के, बताओ आंसर करो स्टूडेंट।
हम्म, तो कौन सी होगी? That is our reduction. Reduction के थ्रू स्टूडेंट, रिडक्शन मेथड के थ्रू हम क्या करते हैं स्टूडेंट, रिडक्शन करवा के हम क्या करते हैं स्टूडेंट, मैन्युफैक्चर करते हैं हमारा iron from the iron ore. ठीक है, मेन पर्पस क्या होता है? प्योर आयरन को निकालना। ठीक है जी, नेक्स्ट देखो 12 नंबर क्वेश्चन, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहता है what is the term used for the addition of suitable impurities into the semiconductor for modulating its property. See here student, मैंने एक बार पहले भी बात की थी आपके पास, कोई भी सेमीकंडक्टर होता है, ठीक है, it may और may not, may और may not a good conductor of electricity. ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता semiconductor, but we can change the properties of semiconductor by adding some impurities. ठीक है, कुछ इम्प्योरिटीज ऐड करके आप क्या कर सकते हैं, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को हम क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, राइट। तो बताइए कौन कौन सी, फॉर्मिंग, डाइल्यूटिंग, डोपिंग, मिक्सिंग, तो कौन सा होगा हमारा, बताओ? That is our doping, that is our doping. ठीक है जी, ओके। तो 13 नंबर क्वेश्चन, इसी मेथड को हम क्या कहते हैं हमारा, इसी से हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं स्टूडेंट हमारी suitable impurities into the semiconductor for modulating its impurities. Next है which of the following instrument, factual question है, is used to measure the change in the volume of the gases. किसी भी अगर गैस का वॉल्यूम चेंज हो रहा है, मैंने प्रेशर की बात नहीं की यहाँ पे स्टूडेंट, क्वेश्चन ध्यान से सुनो, मैं कह रही हूँ वॉल्यूम, मैं क्या बोल रही हूँ, वॉल्यूम। मैंने बोला है which of the following instruments is use to measure the change in the volume of the gases. अगर गैस का वॉल्यूम चेंज हो रहा है उसको मेजर करने के लिए मैं कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करती हूँ। पहला कहता है viscometer, calorimeter, tensiometer and audiometer. तो that is our audiometer, that is our audiometer, UD, eudiometer, sorry eudiometer, okay eudiometer, sorry. Clear आपको ये बात, यस और नो? ठीक है जी, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं स्टूडेंट, उनको आप लिख लिया करिए, ठीक है, ओके ओके, हाँ जी। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं नेक्स्ट हमारा 14 नंबर क्वेश्चन कहता है which of the following gas is used in the preparation of bleaching powder. Bleaching powder बनाने के लिए हम कौन सी गैस को हम यूज करते हैं? ब्लीचिंग पाउडर पता है ना आपको, ठीक है, कई कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में भी थोड़ा सा क्वांटिटी में हम ब्लीचिंग पाउडर यूज़ करते हैं, ठीक है, 1 और 2 शेड स्किन को लाइटर करने के लिए, ठीक है जी। तो अब आप बताओ मुझे, कहता है which of the following gas is used in the preparation of bleaching powder. Bleaching powder बनाने के लिए हम कौन सी गैस को यूज़ करते हैं? ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं, नाइट्रोजन को, क्लोरीन को या फिर हाइड्रोजन को? बताइए किसको यूज़ करते हैं? That is our chlorine gas. तो क्लोरीन गैस को जब हम पास करते हैं किससे, हमारे, हमारे किससे पास करते हैं स्टूडेंट हम क्लोरीन गैस को? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से। जब हम पास करते हैं तब हमें क्या मिलता है, हमारा ब्लीचिंग पाउडर मिलता है। ठीक है जी, ओके। नेक्स्ट 15 नंबर क्वेश्चन पढ़िए बच्चे, 15 नंबर क्वेश्चन पढ़ो। हाँ जी, 15 नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे फटाफट से। हाँ जी, कहता था quantity of heat required to change unit mass of a solid into liquid at atmospheric pressure at its melting point is called what. Question बहुत ही इस तरीके से पूछा हुआ है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कहता था क्वांटिटी ऑफ हीट, कितनी क्वांटिटी चाहिए हमें हीट की, required to change unit mass of a solid. एक यूनिट मास ऑफ सॉलिड को अगर हमें लिक्विड में कन्वर्ट करना है एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, at its melting point is called what, is called what. तो इट कॉल्ड, अच्छा पहला ऑप्शन है कहते हैं latent heat of fusion, latent heat of sublimation, latent heat of vaporization, latent heat of evaporation. Fourth option है लेटेंट हीट ऑफ इवेपोरेशन। तो करेक्ट ऑप्शन है हमारा लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। इसका क्या मतलब होता है student? Latent heat of fusion का मतलब है स्टूडेंट कि लेटेंट वर्ड का पहले तो आप मतलब समझो। लेटेंट वर्ड का मतलब होता है स्टूडेंट हिडन, छुपी हुई हीट, मतलब कि वो हीट, वो हीट जो हमारे एक unit, one unit mass of, mass of solid को कन्वर्ट कर दे किसमें, लिक्विड के अंदर, विदाउट चेंजिंग इट्स टेम्परेचर। मैं फिर से वर्ड बोल रही हूँ, without changing its temperature, without changing, लिख लीजिए बच्चे, without changing its temperature is called what, is called what, latent heat of fusion. अगर आपको एक यूनिट सॉलिड को कन्वर्ट करना है लिक्विड के अंदर, तो जितनी हीट आपको चाहिए without changing its temperature, temperature आपको चेंज नहीं करना, उसी को हम लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहते हैं। ठीक है, आप इस कॉन्सेप्ट को आप वापस से ज्योग्राफी के अंदर पढ़ोगे, फिर से ज्योग्राफी जब आप फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ोगे तब आप उसके अंदर जब मानसून वाला चैप्टर पढ़ोगे, नहीं हीट वाला चैप्टर पढ़ोगे, तब आप वहाँ पे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन के बारे में ज़रूर पढ़ोगे, लेटेंट हीट ऑफ इवेपोरेशन के बारे में पढ़ोगे आप वहाँ पे। ठीक है, ओके, क्लियर आपको ये बात, यस और नो? ठीक है जी, तो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स।
हाँ जी, कहता है when a beam of light is passed through a colloidal solution, एक कोलॉइडल सॉल्यूशन से अगर हम बीम ऑफ लाइट को पास करें तो लाइट क्या हो जाएगी? लाइट गेट्स व्हाट, क्या होगी लाइट? तो बताइए, एब्जॉर्ब हो जाएगी, स्कैटर हो जाएगी, रिफ्लेक्टेड हो जाएगी, रिफ्रैक्टेड हो जाएगी, देन इट इज स्कैटर्ड। इसी को हम टिंडाल इफेक्ट कहते हैं स्टूडेंट, टिंडाल इफेक्ट कहते हैं इसी को हम। क्या होता है टिंडाल इफेक्ट? किसी भी कोलॉइडल सॉल्यूशन के अंदर से, फॉर एग्जाम्पल आपका मडी वाटर है, मडी वाटर है, आपने एक मडी वाटर लिया, ये आपका मडी वाटर है जिसके अंदर बहुत सारे सॉइल के पार्टिकल इस तरीके से सस्पेंडेड है। जब यहाँ से आप रे ऑफ लाइट को पास करोगे, पास करोगे तो ये जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं जब इनके साथ लाइट स्ट्राइक करेगी बच्चे तो लाइट क्या हो जाएगी? स्कैटर होगी। क्या होगी? स्कैटर होगी। इसी को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट? हमारा स्कैटरिंग, इसी को हम टिंडाल इफेक्ट कहते हैं। ये बात क्लियर हुई? यस और नो? डन है? ठीक है जी। तो इसी को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट? Scattering of light. तो कोलॉइडल सोल्यूशन के एग्जाम्पल दीजिए स्टूडेंट मेरी, अ, उसके अंदर कमेंट बॉक्स के अंदर, कमेंट बॉक्स के अंदर कोलॉइडल सोल्यूशन के एग्जाम्पल दीजिए स्टूडेंट, एग्जाम्पल दीजिए बच्चे। ये पेन जो होता है ना, ऐसे इतना, अ, अ, मतलब अच्छे से नहीं लिखा जाता है, लिख नहीं, अ, पाते इस पर, थोड़ा सा इसमें दिक्कत है, ठीक है। तो आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, जो मैं बोल रही हूँ उसको आप थोड़ा ध्यान से सुन लेना, ठीक है, ओके, ठीक है जी। हाँ जी, ये बात क्लियर है। थोड़ा जल्दी लिखते हैं ना तो फिर ऐसा हो जाता है, ठीक है। तो इसी को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट? स्कैटरिंग। तो B option is our correct option. अच्छा, नेक्स्ट पढ़िए 17 नंबर, कहता है nitric acid does not react. ये बोल रहा है, कहता है nitric acid does not react with which of the following metal. किस मेटल के साथ हमारी नाइट्रिक एसिड रिएक्ट नहीं करती? आयरन के साथ, कॉपर के साथ, गोल्ड के साथ, जिंक के साथ। बताओ बताओ। That is our gold. Because student gold जो है ना वो लीस्ट रिएक्टिव मेटल के अंदर आता है, लीस्ट रिएक्टिव मेटल के अंदर आता है। अच्छा, उस दिन आपको याद होगा मैंने आपसे ना लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पुट किया था, चार ऑप्शन दिए थे, गोल्ड, सिल्वर, कॉपर और आयरन। मैंने पूछा था कि इसमें से सबसे ज़्यादा अच्छा गुड कंडक्टर कौन सा है, best good conductor of electricity कौन सा है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कौन सा है, ठीक है। आपको सबसे बेटर वाला बताना था, तो आंसर था उसका सिल्वर।
और सेकंड नंबर पे क्या आएगा हमारा कॉपर, और फिर हमारा आता है student gold. Please remember this thing, ठीक है। Silver student, silver is a best conductor of electricity, but हम सिल्वर नहीं यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स हमारी वायर्स के अंदर। क्यों नहीं यूज़ करते बताओ? क्योंकि फिर लोगों ने कोई भी वायर नहीं छोड़नी है, ठीक है, क्योंकि सिल्वर काफ़ी प्रीशियस मेटल है स्टूडेंट, ठीक है जी, ओके। इसीलिए हम वहाँ पे हम हमारी चीप मेटल यूज़ करते हैं, दैट इज़ आवर कॉपर। ज़्यादातर हम जो, अ, इलेक्ट्रिसिटी के लिए वायर्स यूज़ करते हैं उसमें हम एल्यूमिनियम या फिर हम कॉपर यूज़ करते हैं। ओके बच्चा, ठीक है जी, ठीक है जी। तो silver is our best conductor of electricity. हाँ जी, तो नाइट्रिक एसिड जो है वो रिएक्ट नहीं करेगा किस मेटल के साथ, हमारे गोल्ड के साथ, क्योंकि वो लीस्ट रिएक्टिव मेटल है स्टूडेंट। बाकी जितनी भी हैं वो थोड़ा रिएक्टिव हैं, वो नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे स्टूडेंट, बट जो गोल्ड है वो रि-, अ, रिएक्टिविटी शो नहीं करता है हमारे मेटल के साथ, ठीक है जी, ओके ओके बच्चा। अच्छा, 18 नंबर क्वेश्चन पढ़ो, कहता है which of one of the following calcium salts is used as fertiliser. कहता है कैल्शियम सॉल्ट जो है is used as a fertiliser. Calcium salt को हम यूज करते हैं एज ए फर्टिलाइजर की तरह। तो बताओ फिर which, which one of the following calcium salts is used as a fertiliser. अच्छा, किसको यूज़ करते हैं? कैल्शियम साइनाइड को, कैल्शियम सल्फेट को, कैल्शियम कार्बाइड को, कैल्शियम कार्बोनेट को। किसको यूज़ करते हैं? कैल्शियम सल्फेट को यूज़ करते हैं स्टूडेंट। कैल्शियम सल्फेट को हम यूज़ करते हैं as a fertiliser for our better plant growth. ये बात क्लियर हुई, यस और नो? ठीक है जी, ओके, ठीक है जी। तो इसी के साथ स्टूडेंट हमारा ये सेशन यहाँ पे ओवर होता है, राइट। आपके एग्ज़ाम के लिए स्टूडेंट बेस्ट विशेज़ मेरे साथ आपके साथ हैं स्टूडेंट। अगर आपको किसी को भी टेस्ट सीरीज़ वगैरह ज्वाइन करनी है और अगर कोई भी इशू है स्टूडेंट, इवन आपको गाइडेंस चाहिए, आपको टाइम मैनेजमेंट से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो भी स्टूडेंट आप हमारी फैकल्टी के साथ, अभिमन्यु की फैकल्टी के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है students, thank you, thank you so much, have a nice day.